आज वित्मंत्री जी ने जो बजट पेस किया है वो राजस्तान की जनता के साथ दोखा है चलावा है ने लेखानुदान है ने बजट है पेस लेखानुदान करना था लेकिन लोग सबाचुनाओं को देखते हुए कुछ उसके अंदर तड़का डालने के लिए कुछ गोसणा लेख़ें ति मैं कहना चाओं गा और पूछना चाओंगा ये लोग कह रहे थे हम राज में आते ही डीजल पेट्रोल के ऊपर जो सैसे उसको हम अटाएंगे जिसके लिए उमीद कर रहे थे सब लोग बड़ी उमीद कर रहे थे कि आज डीजल पेट्रोल पर जो सैस वेट जो लगा हुआ है उसको सरकार कम करेगी लेकिन उसको कम नहीं किया केजी से पीजी तक की सिक्षा फिरी करने की बात कर रहे हैं कि बजट के अंदर क्या प्रावधान किया है एक रुपए का प्रावधान है क्या और मैं फिर पूछना चाहता हूं के जी से पीजी के अंदर बच्चों से कौन सी फीच ली जा रही है ओल्रेडी कोलेज तक की सिक्ष्या बच्चियों के लिए तो गहलो जी न कि वादर्स गाओं बन गए क्या इससे पहले मेहंद्रा से सिटी बन रही थी वह आपने पूरी कर दी क्या आप सिरफ और सिरफ लोगों को गुम्रा करने का काम कर रहे हो आप कह रहे हो हम पैंशन बढ़ाएंगे डेड़ सो रुपे आपने कानून नहीं पढ़ा क्या राज बन चुका हैं उन चीजों का हूं वापिस पढ़ रहे हैं और एक जंता के अंदर भ्रम पैदा करने की स्थिती पैदा कर रहे हैं मैं पूछना चाहता हूं स्थि के लिए आपका विजन क्या था आप बताते एश्टी के लिए आपका विजन क्या था आप बताते आदिवासी के लिए आपका विजन क्या था आप बताते मज़ूर के लिए आपका विजन क्या है बताते किसान के लिए आपका विजन क्या है बताते परदेश का आम अ कि यह लोग ढाई गुणा कर छोड़ के गए थे हम डेढ गुणा कर छोड़ के गए और आज खुद यह कह रहे हैं कि हमारे अंदाजह है कि सरसथ अजार क्रोड का लोस इस बजट के अंदर रहने वाला है माइनस में रहेगा घाटा रहेगा तो फिर यह तो हमारे गुणा कोई परदेश को आगे बढ़ाने का कोई खाकत त्यार नहीं कर रहे है ये इस परकार का बजट जो है मैं समझता हूँ परदेश की जनता के साथ छलावा है इन लोगों को जो वादे किये थे जनता से किसान की सम्मान निदी 12,000 करने का वो करना चाहिए था उसको 8,000 कर दिया मैं तो सोच लाए था कहीं पन्ना तो नहीं रह गया कोई बजट के अंदर वित्मंत्री जी ने गल्ती से कहीं कोई पन्ना चोड़ दिया हों लेकिन बाद में पता चला बजट पूरा पढ़ दिया वेट के बारे में डीजल पेट्रोल के बारे में कोई चर्चा ही नहीं थी और मैं एक बात और कहना चाहूंगा इनके लोग आज भी सदन की मरियादाओं का पालन नहीं कर रहें वितमंत्री जी जिस परकार से बजट पढ़ रही थी और बीच में जिस परकार से अपनी तरफ से जोड के बाते कह रही थी वो कभी बजट के अंदर होता नहीं है बजट जो बना हुआ होता है वो ही पढ़ना होता है और उसका हम लोगों ने इतराज किया बात की तो मुख मंत्री जी कह रहे हैं कि आप महिला को नहीं बोलने देना चाह रहे तो कोई अबला महिला नहीं है जिनका मुख मंत्री जी बचाओ करना चाहते हैं बजाए इसके वो अपने सदस्यों को ट्रेनिंग दे मंत्रियों को ट्रेनिंग दे सदन के अंदर क्या आपका आचार होना चाहिए क्या आपका वहवार होना चाहिए कब आपको खड़ा होना किस परकार से मेला सा बना रखा है अंदर कभी अध्यक जी किसी को डाटते हैं कि ये माहूल अंदर है तो मैं पुने पिर यह कहना चाहूँगा बजट एकदम निरासा जनक है जो लोगों को जो उमीद देती उन पर कहीं ये खरा नहीं उतरा है आपकी जो योजना थी जैसे चिरंजीवी योजना थी उसका नाम बगल दिया गया आपको क्या लग रहा है कि ये सरकार आपकी उस योजना फुले के कितना सीर्यस तजरा देखिए चिरंजीवी योजना और OPS योजना और ERCP योजना मैं तीनों पर कहना चाऊंगा परड़ी बारत सरकार ने अन्य राजों की सरकारों ने भी की है और राजस्तान आज पूरे देश के अंदर मेडिकल के उपर सबसे ज़्यादा पैसा कर्च करने वाला देश है राज है हमारे यहां के लोगों को बहुत बड़ी रहत बीमारी के अंदर चिरंजीवी योजना से मिलती रही है लोगों की जान बची है लाखों लोगों की जान बची यह लोग उसकी तुलना करते हैं आयुस्मान भारती योजना से मैं पहले आपको बताना चाहूंगा आयुस्मान भारती योजना सिरफ जो आर्थिक रूप से कमजोर लोग हैं सिरफ उनी को कवर करती ह मात्र 55 लाख परिवारों को ही कवर करती है और चिरंजीवी योजना पूरे राजस्तान के 99 परसेंट लोगों को कवर करती है दूसरी बात चिरंजीवी योजना 25 लाख तक का इलाज पलस किसी भी प्रकार का ओर्गन ट्रांस्प्लांट है उसका कवर अलग से देती है आईश्मान भारती योजना मात्र 5 लाख रुपे का इलाज मुहिया करा रही है इतना बड़ा अंतर है तो हमारी योजना का ये लोग नाम नहीं बदल सकते फिर तो योजना ही इनको बदलनी पड़ेगी हाँ हम जरूर ये कह रहे हैं कि हमारी योजना का नाम बदलने हम इनका पूरा सयोग करेंगे कोई विरोध नहीं करेंगे पर ऐसी योजना परदेश के अंदर जारी रहनी चाहिए ये परदेश के गरीब लोगों का मिडल क्लास का मज़़ूरों का एक बहुत बड़ा फाइदा करती है लोगों की जिंद्गी बचाती है दूसरी बात मैं करना चाहूंगा OPS पे OPS पे भी सरकार ने कोई अपना रुख इस पर नहीं किया है ये OPS रखेंगे या NPS लेके आएंगे ये बात हम पहले से उठा रहे हैं आज भी कह रहा हूं कि इस पे भी इनकी मंसा साफ नहीं है और देख लेना आप मेरा चैलेंज है ये लोग सबाचुनाव निकलने के बाद में ये वापिस NPS हमारा समझोता है मद परदेश से उसका MOU मुखमंद्री जी ने किया है हम लगातार MOU की कोपी मांग रहे हैं आज वीडिया के सामने भी MOU की कोपी नहीं आई है मुखमंद्री जी क्या MOU करके आए हैं पूरे परदेश के 13 जिलों का सवाल है अब ये 21 जिले कहने लग रहे हैं ने वो 21 जिलों की लिष्ट आई है कि 8 जिले कौन से बढ़ाएं क्या 13 जिलों में ही जो नए जिले बने हैं उनका ये उलेक कर रहे हैं या पुराने जो जिले बना दी तीसरी बात में कहना चाहूँगा कि ये ये बताएं कि पहले जो पानी का जो बटवारा हुआ था 3510 MCF वो पानी हमें मिलेगा या अब 2410 का ये जो MOU की सुनने में आ रही है क्योंकि MOU तो आया नहीं तो उस बटवारे पर पानी मिलेगा तो वो बताएं तो सही MOU जंता के सामने लेके तो आएं विधान सभा के अंदर E-RCP पी चर्चा होगी एक घंटे की चर्चा होने के बाद भी एक घंटे की चर्चा होने के बाद भी इन लोगोंने अब तक MOU की नहीं दिये तो मैं ये कहना चाहूँगा MOU की कोपी भी उप्लम कराएं E.R.C.P. के लेके बड़ी-बड़ी बाते करें वो किलियर करें और ये भी बताएं कि E.R.C.P. आपने पांच साल लेट क्यों की पांच साल पहले E.R.C.P. आप लेके आ सकते थे राजेस्थान का जल सकती मंत्री था आज भी है तो उस समय क्यों नहीं लागू की 25 सांसर हमारे आसे जीत के गए थे आज केंदर सरकार इसको लागू करती है तो केंदर सरकार का तो एक मेहना 20 दिन बचे हैं कभी भी आचार सहीता लग सकती है तो अब आखरी में चलते हुए R.C.P.P.C की गोशना करके सिरफ इसका राजनितिक फाइदा उठाना चाहते हैं जनता इनको माफ नहीं करेगी यह मैं कहना चाहूंगा पांच साल जो इननों डिले की उसका जवाब जनता जरूर मांगेगी